नमस्कार, hello and welcome to the Legal Observer. मेरा नाम है Manoj Rastogi और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। हमने इस चैनल पर, जैसा आपको पहले भी बताया था कि हमने एक और श्रृंखला की शुरुआत की, एक और सीरीज की शुरुआत की, एक और मंच की शुरुआत की जिसका नाम है public observer. तो आज public observer की श्रृंखला में हम बात कर रहे हैं सेंगोल, राजदंड और संविधान। सेंगोल और संविधान, ये बहस शुरू हो गई है 18वीं संसद के इस सत्र में। दूसरे ही दिन शपथ के जस्ट बाद राष्ट्रपति के अभिभाषण के साथ ही ये बहस और भी कई चीज़ें आई हैं इस बार 18वीं लोकसभा में, जो प्रधानमंत्री के शब्दों में 18वां साल उन्होंने एनोलॉजी दी इसको व्यस्क होने की कि आप टीन एज से मैच्योरिटी की तरफ जाते हैं। तो उस अर्थ में भी कहें तो उसके कुछ-कुछ लक्षण, उसके कुछ-कुछ सिम्टम्स सदन के इस सत्र के शुरुआत में ही दिखाई दे रहे हैं। इवन शपथ ग्रहण के दौरान ही नजर आ रहे हैं। जिस तरह की घटनाएं हुई हैं, जहां जो स्पीकर का चुनाव जिसको लेकर भी विपक्ष ने बताया, प्रतीकात्मक ही सही, लेकिन विपक्ष ने बताया कि बदलते वक्त में अगर परंपराओं को बदलने की भी जरूरत पड़ेगी तो विपक्ष इस बार उसके लिए तैयार है लार्जर लोकतांत्रिक हितों में, उनकी रक्षा के लिए लोकतांत्रिक। तो हुआ ये सेंगोल, आपको ध्यान होगा कि जब नया संसद का जो ये भवन बना है जिसमें इस बार 18वीं लोकसभा का ये सत्र शुरू, शुरू हुआ है, बड़ा भव्य, और जिस पे जो खर्च हुआ उसको लेकर भी खासा विवाद हुआ। जब इसका उद्घाटन हो रहा था तो उसमें सेंगोल जो ढूंढ कर निकाला गया कि इलाहाबाद से निकला, तमिल चोला वंश से उसका रिश्ता जुड़ा हुआ है, राजदंड राजशाही उसका प्रतीक, जब नेहरू जी को सत्ता दी गई थी, जब ब्रिटिश जा रहे थे, तब की कथा है, तब का इतिहास है कि उस समय ये ढूंढा गया कि कैसे एक उसके इर्द गिर्द क्या वो किया जाए, सत्ता के हस्तांतरण को जो ट्रांसफ़र ऑफ पावर्स था जब वो सौंप रहे थे तो उसके प्रतीक के लिए किसका इस्तेमाल किया जाए। तो ये राजदंड सेंगोल इसका, इसको निकाला गया, इसको ढूंढा गया, इसको बनाया गया और इसके जरिए सत्ता का हस्तांतरण हुआ। तो उसी संदर्भ को मोदी जी ने उस समय निकाला और उसके बाद उसको स्थापित करने की बात हुई। अब इस पर यह भी एक बात कही गई थी उस समय कि भारतीय जनता पार्टी चूंकि चुनाव से पहले की घटना थी और पूरी कोशिश भारतीय जनता पार्टी की थी कि उसको दक्षिण में उसको जड़ें जमानी है। तमिलनाडु में तमाम उसके बावजूद वो कोशिश कर रहे थे और अभी तो खैर इलेक्शन के रिजल्ट से उन्होंने बता दिया कि उनका प्रतिशत तो बढ़ा, लेकिन सीट ले पाने में या वो कर पाने में अभी भारतीय जनता पार्टी सफल नहीं हुई, पूरी कोशिश कर रही है। केरल में ज़रूर उनको सफलता मिली एक सीट की, लेकिन तमिलनाडु में इस बार भी उन्हें वोट परसेंटेज ज़रूर बढ़ा, लेकिन सीट नहीं मिल पाई। और उससे पहले तो उनकी बड़ी कोशिश थी, अन्नामलाई को उन्होंने लिया, बहुत जितनी भी ट्रिक्स हो सकती हैं, जितने भी तरीके हो सकते हैं, प्रधानमंत्री उनके चाणक्य अमित अमित शाह ने उसमें किए थे। तो उसी संदर्भ में सेंगोल को भी ये बताया गया था, बहुत सारे राजनीतिक विश्लेषकों का मानना था कि इसके पीछे निहितार्थ जो है, जो छुपे हुए एजेंडा है, वो ये है कि साउथ के लोगों को, क्योंकि दक्षिण और उत्तर का तो आप देख ही रहे हैं कि किस तरह का लैंग्वेज के आधार पर सनातन को लेकर वहाँ ओबीसी पिछड़े उनको लेकर के किस तरह का जो दरार है, खाइयाँ हैं जो और जो और बढ़ाई जा रही है, उनको और चौड़ा किया गया है, उनको और गहरा किया गया है। तो वो संदर्भ था सेंगोल का। अब चुनाव के बाद, नतीजों के बाद जब 400 पार तो हो नहीं पाए और विपक्ष और ज़्यादा मजबूत हो गया पहले के मुकाबले, बल्कि बिल्कुल सत्ता से कुछ ही दूर खड़ा हुआ है। अभी जो दो बैसाखियों पे ये सरकार टिकी हुई है, नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू, उसको लेकर तो लोग कह ही रहे हैं कि यही नीतीश बाबू, यही चंद्रबाबू नायडू मोदी जी की जो तानाशाही थी, मोदी जी का जो पूरा रवैया था अपने सहयोगियों सहयोगियों की पूरी पार्टी को ही हड़प कर जाने का, उसको तोड़ लेने का, उसको खा जाने का, जो विस्तार भारतीय जनता पार्टी ने वो कैसे किया है सबको मालूम ही है। पंजाब में तो आज तक भी नहीं घुस पाए, दिल्ली शीर्षासन कर लिया, सारे आसन कर लिए जितने योग के थे, जितने भी थे सारे कर लिए, लेकिन दिल्ली में अभी तक विधानसभा तो हासिल नहीं कर पाए। तो बाकी जगह भी आप देख लीजिए, नॉर्थ ईस्ट में अगर आज हिमंत बिस्वा शर्मा ना होते, या मध्य प्रदेश में किस तरीके से हासिल की, या बाकी आप देख लीजिए बिहार में भी आज, झारखंड में आप देख लीजिए, दूसरी जगह आप देख लीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि बंगाल में तो मुँह की खानी पड़ी, थोड़ी सी सफलता मिली, लेकिन उसके बाद जैसे ही आपने दम्भ भरा, जैसे ही आपने होता ना कि आपको लगने लगता है कि अब तो ये हो गई, उसी उसमें सेंगोल भी था राजशाही का। तो ये भी लोग सोचने पर मजबूर हो रहे हैं और कहने पर मजबूर हो रहे हैं, तो कैसे उनको रोका जाए कि असल में ख्वाब तो यही था बादशाह का, चक्रवर्ती सम्राट का, जो कि बायोलॉजिकल नहीं है। ये कहीं ना कहीं थी मन में, ये योजना थी कि जब इस बार जैसा उनको लग रहा था, जो उनके मंसूबे थे, जो उनका आत्मविश्वास था, अति आत्मविश्वास था कि अब तो दो हज़ार उनतीस, पैंतीस तक तक सैंतालीस तक अपनी वो रहेगी, तो जैसा चाहेंगे वैसा कर लेंगे। तो उसी दृष्टिकोण से शायद या उसी सोच से प्रभावित होकर सेंगोल जो राजशाही मोनार्की का प्रतीक है, तो बहस इसके इर्द गिर्द है। तो जो विशेषज्ञ हैं उनका कहना है, और विपक्ष जो उस पर ऐतराज जता रहा है, समाजवादी पार्टी के आर के चौधरी जो सांसद हैं, मंत्री भी थे यूपी सरकार में, उन्होंने पत्र भी लिखा है और अखिलेश यादव जी ने उसे अपने अंदाज में बहुत ज़्यादा तो उन्होंने उसको नहीं दिखा, लेकिन उन्होंने कहा कि भाई चुटकी ज़रूर उन्होंने ली प्रधानमंत्री, उन्होंने कहा कि जब ये सेंगोल स्थापित हुआ था, जब संसद बना था तो प्रधानमंत्री ने उनको बड़ा झुक करके साष्टांग किया था एक्चुअली प्रधानमंत्री जी ने। तो उन्होंने कहा कि तब प्रधानमंत्री जी झुके थे, पर इस बार भूल गए, इस बार वो सिर्फ संविधान के इर्द गिर्द घूम गई बात सारी, सेंगोल तो भूल ही गए, तब तो दंडवत किया था। तो उन्होंने कहा कि शायद प्रधानमंत्री जी को हमारे सांसद महोदय दरअसल वो याद दिलाना चाहते हैं, तो चुटकी ली अखिलेश जी ने, जैसा कि वो लेते हैं सौम्यता के साथ, लेकिन बात वो गहरी करते हैं, असर पूरा होता है। संसद में भी जब बात आई तो स्पीकर के चुनाव के बाद उन्होंने जो बात कही वो समझ में आ गई लोगों को कि कितनी गहरी बात करते हैं, सौम्यता, मर्यादा, लेकिन प्रहार में कोई कम नहीं। हाँ, समझ ही ना आए सामने वाले को तो बात अलग है, उसके ऊपर से गुजर जाए कि बोला क्या गया है असल में। लेकिन जो बुद्धिजीवी लोग हैं, समझते हैं चीज़ों को, ब्लैक ह्यूमर को, कटाक्ष को, तो वो बहुत गहरे तक गया था। तो अब सदन में तो शुरू हो गया मामला। ओम बिरला जी के भी पहले दिन ही तेवर समझ में आ गए हैं, और जिस जिस तरह की बातें हो रही हैं, जय संविधान बोलने पर कितने लोगों ने बोला जय संविधान, राहुल गांधी ने बोला, और लोगों ने बोला, तो तो कोई दिक्कत नहीं थी। अब वो शशि थरूर अगर जय संविधान बोल रहे हैं, चंद्रशेखर हमारे जो आए हैं सहारनपुर के, चुन के आए हैं नगीना से, तो उन्होंने भी लिए अपने तेवर में, और बहुत सारे लोगों ने अपने तेवर में लिए। वो कश्मीर से जो सांसद आए हैं वो अगर बात कर रहे हैं तो आप कैसे उनको दबा सकते हैं, किस तरह से उनकी बात आप वो कर रहे हैं। आपने दीपेंद्र सिंह हुड्डा को जिस अंदाज में डांटा डपटा, उसकी जो भारी प्रतिक्रिया है, राष्ट्रपति के अभिभाषण के दौरान कैमरे ने कितना मोदी जी को दिखाया, कितनी बार राहुल जी को दिखाया, कितने मिनट में कितना, अब तो सबका डेटा है भाई, क्या करें, मोदी जी ने सिखा दिया सबको। उनकी जो ट्रोलर आर्मी है, उनकी जो IT cell है, उसने ऐसी ट्रेनिंग दी, उसने ऐसा प्रभावित किया कि विपक्ष के हर दल को समझ में आ गया कि अब इनका मुकाबला कैसे करना है। तो वो लोग इन्हीं के हथकंडों से या इन्हीं की रणनीति का इस्तेमाल अब इन्हीं के ऊपर ज़्यादा प्रभावी तरीके से कर रहे हैं, तो नैरेटिव तो बदलेगा। अब मीडिया में ये तो इसका तो कोई इलाज नहीं, और लोकतंत्र में ज़रूरी भी है, जिसका जिक्र मोहन भागवत जी ने भी किया, आरएसएस के लोगों ने किया, सही तो कहा, बिल्कुल सही कहा। और अगर आज जो मीडिया के मर्मज्ञ हैं, विशेषज्ञ हैं, विश्लेषक हैं, अगर वो दुनिया भर की दूसरी संसदों का वहाँ किस तरह की प्रणाली है लोकतंत्र की, वहाँ किस तरह का प्रचलन है, वहाँ विपक्ष की शेडो कैबिनेट कैसे बनती है, वहाँ विपक्ष को किस तरह के अधिकार हैं, सत्ता पक्ष की किस तरह की जिम्मेदारी है, किस तरह की मर्यादा है, और स्पीकर जिसकी जिसके ऊपर सदन को चलाने की जिम्मेदारी है, जिसके ऊपर एक संवैधानिक कर्तव्य है, वो फिर किसी दल विशेष का नहीं होकर रहता।
तो अब ये बातें तो लोग याद दिलाएंगे और इसमें बुराई भी तो नहीं है, ज़रूरी भी है। नहीं दिलाएंगे तो फिर हाल 400 पार के सम्राट जैसा ही होगा कि आप अटक के रह जाएंगे और अब ना समझते बन रहा है ना उगलते बन रहा है। अभी तो ठीक है, शुरुआत की वो है, अभी तो कुछ दिन बाद पता चलेगा। खबरें तो अभी आने ही लगी हैं कि नीतीश कुमार जो है वो आंखें दिखाने लग गए हैं और नायडू कब तक साथ रहेंगे, क्योंकि मूल में तो इन लोगों के कुछ और है, मूल में तो कुछ और है। तो ये जो सेंगोल और संविधान वाली बात है, अगर देश के विपक्ष की ये मांग है कि वहाँ संविधान की प्रति लगाई जाए, तो वो इस बात से ही उपजी है। उसकी जो, उसका जो मूल है वो सत्ता पक्ष के उस निरंकुश व्यवहार से है, उस पूरे आत्ममुग्धता के, और हम जैसा चाहे वैसा करेंगे, माई वे और हाईवे, उस पूरे व्यवहार, उस पूरे आचरण से ही निकला हुआ है। दस सालों में जिस तरह का रंगरूप देखा विपक्ष ने, विपक्ष की संख्या बल कम था पिछले साल, तो पिछली बार की टर्म में तो था ही नहीं डिप्टी स्पीकर, पूरे पूरे कार्यकाल में ही नहीं था, बिना उसके ही बीत गया। तो इन सारी बातों से वहीं से उपजा है। जिस तरह से ईडी काम करे, जिस तरह सीबीआई काम करे, जिस तरह से पूरी ब्यूरोक्रेसी के ऊपर लगाम लगाई हुई है। ब्यूरोक्रेसी में आप ब्यूरोक्रेसी के अंदर अगर निष्पक्ष बात करें थर्मामीटर डाल के, तो आपको पता चल जाएगा कि उबल रहा है, तापमान क्या है। सारे महत्वपूर्ण पदों पर प्रधानमंत्री और उनके चाणक्य, उन्हीं के चुने हुए लोगों की नियुक्ति, और वो रिटायर्ड, अरे भाई बहुत हो गया, उन्हें आराम करने दो, लेकिन नहीं, वही होंगे, बाकी कोई काबिल ही नहीं। सुप्रीम कोर्ट को टिप्पणी करनी पड़ी कि क्या चीफ सेक्रेटरी, क्या कैबिनेट सेक्रेटरी के पद के लिए क्या और कोई है ही नहीं, कोई और योग्य ब्यूरोक्रेसी में व्यक्ति ही नहीं है। तो सब कुछ मन मर्जी के मुताबिक चल रहा था और व्यवस्था उसी तरफ जा रही थी जैसे एक चक्रवर्ती सम्राट, जैसे एक राजा जो बात कर रहे हैं राजदंड की, तो जो दलील दे रहे हैं भाई, अगर बिल्कुल निष्पक्ष भाव से देखें, खासतौर पे उस तरह की जो इमेजरी, जो इवेंट मैनेजमेंट, जो इवेंट का पूरा बड़ा ही सम्मोहित सा, बड़ा ही विशाल कैनवस का इवेंट, प्रभावशाली, जिसमें शब्दों की भी बाजी करी है, जिसमें पूरा चमक दमक, जी ट्वेंटी देख लीजिए आप, किसी भी चीज़ में देख लीजिए, मोदी जी की विशेषता है ये। तो उस दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो ये मानना पड़ेगा कि उनके प्लान में था सेंगोल भी जो है वो उस उस पूरे उसको सूट करता है उनके। तो उस दृष्टिकोण से अब ये अगर संविधान की बात उठ रही है तो बिल्कुल ठीक है, संविधान की बड़ी सी प्रति हो, आप जब उसको दंडवत कर रहे हैं, माथे पे लगा रहे हैं, बिल्कुल झुके जा रहे हैं, तो क्या बुराई है? सेंगोल वर्सेस संविधान की बहस में तो संविधान ही भारी पड़ेगा ना। कौन इस बात को कहेगा कि उस मोनार्की को जब आप औपनिवेशिक काल के उससे निकलने की बात करते हैं तो फिर तो बिल्कुल ठीक है। और जो ये अभी संसद को याद दिलाया गया इमरजेंसी का, कौन कोई भी freedom of speech, freedom of liberty का जो हामी है, हिमायती है, वो इमरजेंसी के फैसले को जस्टिफाई नहीं कर सकता, उसको सही नहीं ठहरा सकता। लेकिन ये भी तो उतना ही ज़रूरी है कि मणिपुर को कैसे ठहराएंगे हम, गोधरा कांड की कैसे बात हम करेंगे, बाबरी मस्जिद के विध्वंस की कैसे बात करेंगे, और जो नरसंहार देश में और जो चीज़ें हुई हैं उनको कैसे वो करेंगे। आज जो जिस तरीके से निर्वाचित मुख्यमंत्रियों को निर्वाचित सरकारों में जिस तरह का उपद्रव करते हैं, राज्य राज्यपाल की जो संस्था है उसका कितना विकरण किया गया है, कितना उसको वीकन कर दिया गया है, मतलब बोल नहीं सकता मैं क्योंकि मर्यादित हुआ है, वरना उस पद को बिल्कुल एक मदारी की तरह इस्तेमाल किया गया है, दिल्ली से संचालित किया जाता है, वहाँ कैसी कैसी घटनाएं हो रही हैं और कैसी कैसी घटनाएं हुई हैं। अभी बंगाल में क्या हो रहा है, वो राज्यपाल साहब कह रहे हैं यहाँ आके शपथ लो। अरे भाई वो स्पीकर शपथ दिलाएगा निर्वाचित एमएलए को, डिप्टी स्पीकर शपथ दिलाएगा निर्वाचित एमएलए, परंपरा है। उसके अलावा आप देख लीजिए बाकी मामलों में, मतलब ये सुप्रीम कोर्ट को बोलना पड़ा कि निर्वाचित सरकारों को गवर्नर साहब काम नहीं करने दे रहे, हमें बताना पड़ता है। और ये शर्म की बात है हमारे लिए। ये सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस नागरत्ना को कहना पड़ा कि हमें, मतलब तमिलनाडु में उन्होंने मना कर दिया कि जी हम शपथ ही नहीं दिलाएंगे इनको। क्यों भाई, क्यों नहीं दिलाओगे? उन्होंने बोला कि संविधान का राज है, ये सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा। तो बताइए कहाँ पहुंचा हुआ देश? तो उसका उसका जिक्र नहीं होगा, उसकी बात नहीं करेंगे हम, उसके लिए मौन व्रत नहीं धारण करेंगे। तो दोहरे मापदंड तो फिर एक बार घूम के तो आती है ना आपकी बात आपके लिए, तो जब आपके लिए आए तो फिर आप कहो कि नहीं ये तो ठीक नहीं है। तो अब जरा हो नहीं पाएगा इस बार। और बेसिकली तो बात यह है कि लोगों का इंटरेस्ट तो इस बात में, लोगों की रुचि तो इस बात में कि देश आगे बढ़े। ये कोई नहीं देखना चाहता कि किसको अहंकारी तो गया, चला जाएगा वो, वो अपना मंतव्य नहीं, अपना मंतव्य है कि देश आगे बढ़े। इस घर्षण में, इस रस्साकशी में राष्ट्रीय नुकसान ना हो। जो राष्ट्र की चिंताएं हैं, बेरोजगारी है, जॉब क्रिएशन है, वेल्थ क्रिएशन है, या जो सारे संस्थाओं को बिल्कुल तरोड़ मरोड़ करके वो कर दिया गया, लुंच पुंज कर दिया गया है, उनको देख लीजिए एनटीए के सामने आपके बड़ी बड़ी बातें तो हो रही थी, अंदर क्या निकला, अंदर क्या निकला। तो यही उम्मीद करते हैं कि इन इन सब चीज़ों से हम सबक लें और एक देश, हम विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र हैं, तो उसी तरह का बड़ा दिल रखते हुए, बड़ी सोच रखते हुए देश को, देश की प्रगति के लिए संसद काम करे, उस तरफ हम लेके जाएं। उम्मीद करते हैं कि आने वाले सत्र में ऐसा कुछ होगा। आ, पर तानाशाही या एक तरफा वाली जो थी ना, वन साइडेड, वो तो अब नहीं चल पाएगी। नमस्कार।